अपनी पूरी नौकरी के दौरान निलंबन को हथियार बनाकर काली कमाई करने वाली उषा राज खुद के बुने जाल में उलझती जा रही है। उसने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि जिस जेल में उसकी हुकूमत चलती थी, अब वो वहीं कैदी बनकर रहेगी। चलिए अब दर्शकों को ये बताते हैं कि पुलिस रिमांड में क्या-क्या हुआ। पंद्रह करोड़ के जीपीएफ घोटाले में नया मोड़ ये आया है कि प्रहरी रिपु दमन ने पूरे कांड के लिए उषा राज को ही दोषी ठहराया है। थाने में जब पुलिस के बड़े अधिकारियों ने उषा व रिपु दमन से पूछताछ की तो उसने कहा कि उसने जो भी किया है मैडम के कहने से किया है। मैडम उसे सस्पेंड करने की धमकी देकर सब करा रही थी। ये सुनते ही उषा रोने लगी और बोली कि ये झूठ बोल रहा है, मुझे फंसाया जा रहा है। रिपु दमन ने पुलिस को ये भी बताया कि उसने जीपीएफ घोटाले में से पांच करोड़ मैडम को दिए हैं। उसने कुछ लोगों के नाम भी बताए हैं जिनके खाते में रकम जमा होती थी। अब पुलिस उन खातेदारों की तलाश में है। इसी बीच उषा के कुछ और कारनामों की जानकारी भी पुलिस के हाथ लगी है। इधर उषा का खास राजदार जगदीश परमार को लेकर भी नई जानकारी सामने आई है कि उसने कुछ दिन पहले ही अपने मकान का लोन चुकता करने के लिए एक मुश्त रकम जमा की है। यही नहीं, उसने कैलाश एम्पायर में भी एक मकान खरीदा है। जगदीश के पास इतना रुपया कहां से आया, ये भी जांच का विषय है। बताया तो ये भी जा रहा है कि उषा राज की काली कमाई को ठिकाने लगाने की जिम्मेदारी जगदीश के पास ही थी। पुलिस को जगदीश के अलावा उसके साथ रहने वाले कुछ लोगों की जानकारी भी हाथ लगी है। माना जा रहा है कि जल्दी इस मामले में पुलिस तगड़ा एक्शन ले सकती है। उधर केंद्रीय जेल भैरवगढ़ में उषा राज का बेसब्री से इंतजार हो रहा है। उषा को भी इस बात का भय सता रहा है कि जेल में उसकी कुटाई हो सकती है, इसलिए वो किसी और जेल में भेजे जाने की अर्जी लगा सकती है। बहरहाल इस मामले में पुलिस जांच जैसे जैसे आगे बढ़ेगी, नए नए खुलासे होते रहेंगे।